Welcome back friends to my YouTube channel the Himalayan Guru. दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं spacemine crypto के ऊपर, ये यूं कह लीजिए mine token के ऊपर आज हमने बात करनी है। बहुत नया कंसेप्ट है, आप लोगों में से शायद बहुत कम लोग इसे जानते होंगे, तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, एंड तक वीडियो जरूर देखिएगा, बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि इसके साथ में कुछ नई इन्फॉर्मेशन आप आज को देने वाला हूं इसके ऊपर। तो सबसे पहले friends, space mine, space mining क्या है? स्पेस माइनिंग एक ऐसा मेटावर्स गेमिंग Crypto है जो आपको काफी इंटरेस्टिंग लगेगा। अगर तो ये बहुत अच्छी बात है कि ऐसे कुछ प्रोजेक्ट्स हमें देखने को मिल रहे हैं जो बहुत ही नए हैं, लुभावने हैं, अट्रैक्टिव हैं और साथ ही साथ इनका एक अपना क्रिप्टो करेंसी के माध्यम में इंपॉर्टेंस भी है, तो इस चीज से नकारा नहीं जा सकता है। Space mine is a service that makes solar planets metaverse mine exist on each planet and mines mineral resources in mines. समझने की बात है, स्पेस माइन एक ऐसी सर्विस है जो आपको मेटावर्स से रिलेशन में एक सोलर प्लैनेट्स आपको प्रोवाइड करेगा, यानी कि आपको एक ऐसी गेम मिलेगी जहां पे आपको एक सोलर प्लैनेट, जैसे कि हमारे पूरे नाइन प्लैनेट्स हैं, अब नाइन प्लैनेट्स में अर्थ है, मार्स है, जुपिटर है, सैटर्न है, ऐसे ही तो टोटल नाइन प्लैनेट्स है। अब इसमें यह लिखा हुआ है कि in each planet mines mineral resources in mines, तो जो प्लैनेट के अंदर माइंस होंगी वहां पे आप रिसोर्स को माइन करेंगे, फिर वो जो आप माइनिंग वहां पे करेंगे उस माइनिंग से आप एनएफटी भी बना सकते हैं। And general users mine in the mine in the metaverse. तो आप एक वर्चुअल रियलिटी में यहाँ पर ऐसी एक गेम खेलेंगे जहां पर आप उसे माइन करेंगे, माइन करने के बाद आप उसी माइन किए हुए रिसोर्सेज को उसकी एनएफटी बना सकते हैं, उसका जनरल यूज केस जो रहेगा मेटावर्स में। और जो अब ये जो आपके माइंड मिनरल्स होंगे, जो रिसोर्सेज के रूप में आप जिन्हें माइन कर रहे हैं, इनको आप स्पेस माइंस का जो टोकन है जिसका एक जनरल टर्म है माइन, यानी कि माइन यहाँ पर स्पेस माइन का टोकन हुआ, तो आप यहाँ पर इस mine token के द्वारा उन्हें स्वैप कर सकते हैं रिसोर्सेज को जो आपने वहां से माइन किया। माइन का मतलब खुदाई करना, लेकिन यहाँ पर क्या है, एक गेम है, वर्चुअल वर्ल्ड है, तो आप उस हिसाब से यहाँ पे इस काम को करेंगे। And swap tokens are cashed in listed exchange. अब जैसे मान लीजिए आपने यहाँ पर इस टोकन से जो आपने रिसोर्सेस बाय किए हैं, तो इस टोकन को आप कहाँ पे कैश करोगे? आप इसे कैश करोगे जो एक्सचेंज जिसपे लिस्ट हो रहा है, बिट्रेक्स। तो बिट्रेक्स एक्सचेंज है जहां पर ये लिस्ट हो चुका है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे जैसे मेटावर्स की इन्होंने डेफिनेशन देके रखी हुई है, spacemine metaverse is open in the order of Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune and Pluto, and the number of mines and minerals can be mined differently on each planet. यानी कि आप जितने भी प्लैनेट्स हैं आप वहां पर इंडिपेंडेंटली और डिफरेंटली वहां पे माइनिंग कर सकते हैं उन मिनरल्स की। दोस्तों इसमें कौन कौन से मिनरल्स हैं जिसे आप माइन कर सकते हैं? Minerals in spacemine metaverse include gold, silver, diamond and rare earths and digital minerals including BTC and ETH. तो यानी कि आपको यहाँ पे बीटीसी और ईथ भी साथ में दे दिया गया है जो आप डिजिटली जिसे आप माइन कर सकते हो। तो यानी बात हुई मेटावर्स में आप डिजिटली माइनिंग कर रहे हैं। इसमें प्ले टू अर्न का भी ऑप्शन है, यानी कि आप गेम खेल के भी यहाँ पे अर्निंग कर सकते हैं।
तो ऐसा एक बैकग्राउंड आपको मिलेगा। The mine is minted as NFT, the owner receive some of the profits from mining by users. यानी कि जैसे मान लीजिए आपने एक एनएफटी क्रिएट की है माइनिंग करके, मिंट की है आपने एक एनएफटी, अब उस एनएफटी के आपको प्रॉफिट्स भी मिलेंगे क्योंकि जो दूसरे यूजर्स माइनिंग करेंगे और वो एनएफटी के साथ लिंक है तो आपको यहाँ पे अच्छे खासे प्रॉफिट भी मिल सकते हैं। दोस्तों spacemine token या जिसे यूं कह लीजिए mine token का जो टोकन डिस्ट्रीब्यूशन है वो मैं क्लियरली यहाँ पे बता देता हूँ। Total, total supply mine token की है 964 मिलियन। अब 964 मिलियन में से अगर देखा जाए यहाँ 50% डायरेक्टली यहाँ पे माइनिंग के रख दी गई है, 10% पार्टनर्स है, 10% फाउंडर्स है, 10% टोकन सेल्स है, 10% मार्केटिंग एंड 10% रिसर्च एंड डेवलपमेंट के लिए दिया हुआ है। तो इस हिसाब से टोकनॉमिक्स को mine token की यहाँ पे डिफाइन किया हुआ है। दोस्तों यहाँ पर mine token की दो सब कैटेगरीज हैं। पहली अगर हम देखेंगे तो मेन टोकन है विच इज कॉल्ड माइन, यानी माइन यहाँ पर जो है 964 मिलियन आपको देखने को मिल जाएंगे, which is E R C twenty, B E P twenty token के रूप में आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, यानी कि दोनों ही टाइप में आपको ये मिलेगा, ई आर सी ट्वेंटी और बी ई पी ट्वेंटी पे आपको मिल जाएगा। N F T आने वाली है जहां पे लिखा है कमिंग सून, यानी कि जो इनकी एन एफ टी आने वाली है वो रहेगी E R C seven twenty one oblique Binance N F T के रूप में आपको देखने को मिल जाएगी। सब टोकन जो रहेगा विच इज मार्स गोल्ड है, सिंबल मार्स गोल्ड है। यहाँ पर जो टोटल अमाउंट इसका आने वाला है वो 1 ट्रिलियन के करीब रहेगा, विच इज बीपी ट्वेंटी के करीब आपको मिल जाएगा। ये जो सब टोकन होगा ये आएगा डायमंड, प्लेटिनम, सिल्वर, पैलेडियम और टर्बियम में, यानी कि ये आपको डिफरेंट कैटेगरीज में आपको यहाँ पे सब टोकन भी मिल जाएगा। दोस्तों spacemine का जो एक इंट्रोडक्शन मैं आपको यहाँ पे दिखाने जा रहा हूँ बहुत ही सिंपल है, सरल है। एनएफटी जो है वो माइन से बनेगी और जो माइन से आप जो कमाएंगे वो ट्रेडिंग इन एक्सचेंज में आप उसे इनकैश करवा सकते हो। तो एक हिसाब से एक ऐसा साइकिल बनाया है जो बहुत ईजी है आप लोगों के लिए समझना। spacemine metaverse में जो फर्स्ट फेज है उसमें we sell 10 out of 100 mines on Mars and it will be traded with NFT and open the mines in order as scheduled through smart contract voting. तो यहाँ पर आप एक ऐसा सिस्टम बनाया है जिसके थ्रू जो प्लेयर है यहाँ पर माइन टोकन्स को है इनकैश करवा सकता है डिफरेंट डिफरेंट एक्सचेंजेस पे, जहां पर वो लिस्ट होगा फ्यूचर में। फिर इसके मिनरल, जैसा कि मैंने आपको बताया कि माइन मिनरल्स होंगे यहाँ पर which would be platinum, palladium, gold, silver, rare earth. उसके साथ आप इनको यहाँ पर माइन के दौरान यूज कर सकते हैं, निकाल के उसको इनकैश किया जा सकता है। रोड मैप की दोस्तों बात कर ली जाए तो अभी इनका जो है सेकंड क्वार्टर्स पे अगर हम देखते हैं तो फेज 1 2 ओपन है मार्स 100 माइन का, जो भी इनका शुरू हो चुका है। लेकिन अभी क्वार्टर 4 तक पहुंचने में और जो फेज 2 और 3 है उसको कंप्लीट करने के लिए जुपिटर का जो 50 माइन और 500 माइन रखा हुआ है वहां तक पहुंचने में थोड़ा टाइम लगने वाला है। हालांकि 2023 का इनका रोड मैप है, यानी कि 2023 तक ये अपने पूरे रोड मैप को कंप्लीट कर लेंगे, यानी कि टाइम बहुत है। अभी इनिशियल स्टेज पे हम इसे कह सकते हैं। और कॉइन मार्केट कैप पे ये लिस्ट हो चुका है। आज ये कुछ घंटे पहले लिस्ट हुआ है और लिस्ट होते ही काफी अच्छी बढ़त इसने यहाँ बनाई, क्योंकि पिछले कल ये बिट्रेक्स पे लिस्ट हो चुका था उस एक्सचेंज पे। एक्सचेंज पे लिस्टिंग होने के बाद भी इसके प्राइस में काफी अच्छा खासा इजाफा हुआ है। दोस्तों कॉइन मार्केट कैप पे अभी कुछ घंटे पहले ये लिस्ट हुआ है, जब मैंने इसका प्राइस यहाँ पर कुछ 398 के करीब देखा था और ठीक पाँच मिनट पहले जब मैं वीडियो बना रहा था तब मैंने ये 430 पे देखा था। अब ये 433.36 पे आ चुका है, यानी कि इसकी अभी बढ़त चल रही, क्योंकि रिसेंटली एक्सचेंज पे लिस्ट हुआ है, विच इज यूजुअल, ऐसा होता है जब आप कॉइन मार्केट कैप या मल्टीपल एक्सचेंज पे लिस्ट करते हैं तो हल्का सा वहां पे एक सर्ज देखने को मिलता है, कई बार ज्यादा मिल जाता है। तो Crypto है, ये चीज होती रहती है। करंट प्राइस जो इंडियन रुपीज में 433.38 दिखा रहा है, रिजन बाय 7.41%, यानी कि आज की डेट पे इसका एटीएच क्रिएट हो जाएगा। और साथ साथ देख लेते हैं रैंक 2968 इसका रैंक है, वॉच लिस्ट 22 के करीब है, कि इनिशियल स्टेज है, तो हम कह सकते हैं कि आने वाले टाइम में अभी ये और भी कमाल दिखा सकता है, क्योंकि इसके पास मेटावर्स का एक अच्छा खासा प्लेटफॉर्म भी है। दोस्तों इनिशियल से लेके आज तक का चार्ट देख रहे हैं तो सीधी सी बात है, आज की डेट पे मल्टीपल प्लेटफॉर्म पे लिस्ट हुआ है, इंक्लूडिंग कॉइन मार्केट कैप और बिट्रेक्स पे, तो यहाँ पे अच्छी खासा एटीएच ने क्रिएट कर लिया है। हालांकि अभी उस एटीएच के आगे पीछे घूम रहा है, तो इस पे ज्यादा हम ध्यान नहीं देंगे, क्योंकि इनिशियल स्टेज पे ऐसी चीजें होती रहती है, जैसे कि मैंने आपको थोड़ी देर पहले बोला है। और ऑल टाइम हाई इसका 14 अप्रैल 2022 यानी कि आज के दिन ठीक तीन घंटे पहले 449.08 था। ऑल टाइम लो ठीक दो घंटे पहले आज की ही तारीख को 389.66 था, रीजन बाय 6.85%, जो कि अभी के मुकाबले काफी ज्यादा हो चुका है, विच इज 429। थोड़ी देर पहले 433 पे ये रन कर रहा था। तो ये थोड़ी उठापटक इसमें होती रहेगी, आपको देखने को मिलेगा। This is the official Twitter handle of Space Mine at the rate space mine I O. यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो काफी इन्फॉर्मेशन उन्होंने दे के रखी हुई है, जिसमें ये बता रहे हैं कि मल्टीपल एक्सचेंज पे लिस्ट होने के बाद इसके प्राइस में काफी अच्छा उछाल देखने को मिला है। और ये सीधी सी चीज़ है, हर एक Crypto प्रोजेक्ट में ऐसी चीजें हमें देखने को मिलती हैं। तो यहाँ पर इन्होंने ये भी मेंशन कर दिया है कि we are open on Bittrex global, यानी कि बिट्रेक्स एक्सचेंज पे आ चुके हैं। तो ये डिटेल्स इन्होंने अपने ट्विटर हैंडल पे दोस्तों दे के रखी है, जिसे आप भी चेक कर सकते हैं। तो मेटावर्स के रिलेशन में दोस्तों ये प्रोजेक्ट है पूरा, और मेटावर्स गेमिंग साथ साथ प्ले टू अर्न की जहां बात आती है तो वहां पर भी ये काफ़ी एक्टिव हैं। अगर आप इन चीज़ों में इंटरेस्ट रखते हो और अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हो ज़रूर कीजिए, लेकिन एक बार इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से ज़रूर सलाह ले लीजिएगा। तो दोस्तों आज हमने बात की mine token which is a part of space mine project और spacemine metaverse crypto. तो आप इसमें बाय कर सकते हैं क्योंकि अभी जस्ट इनिशियल फेज है, सीधी सी बात है इनिशियल फेज है, तो आने वाले टाइम में as per the road map जैसा कि मैंने आपको बताया काफ़ी सारी चीज़ें अभी होनी हैं। तो दोस्तों आई होप आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो। अगर वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा, और अगर कोई नेगेटिव फीडबैक है, कुछ अगर नहीं पसंद आया, कुछ देख के आपको नाराज़गी होती है तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में लिखिएगा, मैं ज़रूर आपके उस कमेंट का जवाब यहाँ पे दूंगा। Thanks for support, bye.